नाजीन आदाब मैं हूँ यूसरा और आप देख रहे हैं MMC News इंडिया नाजीन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप सची और अच्छी खबरें सबसे पहले देख सकें उबैद उल्ला नासीर ने मौजूदा हुकूमत पर किया खास तबसरा उबैद उल्ला नासीर ने कहा आलमी बराद्री हिंदोस्तान के दाखली हालात पर जाहिर कर रही है तश्वीश अक्वामे मुतेदा ने अकलियतों के साथ होने वाले सुलूग पर भी जारी की रिपोर्ट उबैदुल्ला नासिर ने अपने मजमून में मौजूदा हुकूमत पर क्या कहा देखिए इस पर हमारी मुकमल रिपोर्ट हिंदुस्तान इस वक्ट शदीद बहरान में मुक्तला है हिंदुस्तान को आज फिरका पलस्त फस्ताई टाकतों ने ऐसा बना दिया है कि आलमी बरादरी पर उंगलियां उठा रही है बैनुल अक्वामी सते पर हिंदुस्तान की इज़त हाक में मिल गई है माशी मुहास पर हिंदुस्तान की हालत ये है कि 2020 में हिंदुस्तान को तरक्टी पजी मुलक होने का दाग धोगत तरक्टी याफ्ता मुलकों की फैरिस्त में शामिल हो सका है रोजनाम इंकलाब ने अबैदुल्ला नासिर का एक मजबून शाय किया है जिसकी सुर्खी कुछ इस्ताना है वतन अजीज एक शदीद बहरान में मुबतला है एक तरफ जहां मुलकी यगजैती, सलामती और इस्तिकाम खत्रे में है वहीं बेनुलाकवामी सते पर इस हिंदुस्तान की इज़त हाक में मिल गई है जो कभी गरीब पस्मानदा, नौबादियात के शिकार मुलकों के लिए उमिकी किरन और मशाल रा था हिंदुस्तान जैसा एक गरीब माशी और फोजी तोर से कमदोर मुलक, अमरीका और सौवियत, रूथ जैसे बुलाकों के सामने तीसी दुनिया के मुलकों की कयादत कर रहा था जिसके मिम्बरों की तादाद अक्वाम मुतेदर के मिम्बरों के बाद सबसे ज्यादा थी लिख रहा है हमसे हुकुक ए इनसानी से वाबस्ता तन्जीमे सवाल पूछ रही है और हमारे खिलाफ करारदादे मनजूर की जा रही है माशी मुहास पर हालत यह है के 2020 में हमने तरक्य पजीर मुलक होने का दाख दो कर तरक्य याफ्ता मुलकों की सफ में शामिल होने का निशाना मुकरर किया था मगर अब आलमी मालियाती फंड कह रहा है कि हिंदुस्तान की वज़ा से दुनिया के कई मुलकों की मैशत बरबादी के दहाने पर पहुँच गई है 1947 में आजाद हुआ हिंदुस्तान माशी और फोजी तोर से बेहत कमजोर था हालत ये थी के एक सुईवी हमारे यहां नहीं बुनती थी पूरा मुलक भुग मरी की जदमे था अमरीका, औस्रेलिया, यॉरॉप के दीगर मुलकों से गेहूं आता था तो घरों में एक वक्त चूला जलता था इन हालात के बावजूद महात्मा गांदी ने जंग अजादी के दोरान मुलकों जो आदर्श और उसूल दिये थे और पंडित नहरू ने जिस दूर अंदेशी तरकी पसंदी, रवादारी और पुर अमन बकाए बाहम के जिन उसूलों पर नए नए आजाद हुए जंजीरों में जकड़े एशिया, अफरीका और लातीनी, अमरीका के मुलकों के लिए महत्मा गांदी की खयादत में लड़ी गई, हिंदुस्तान की जंग अजादी एक मशाल रात थी जिससे फैजान हासिल करके इन मुलकों ने घुलामी की जंजीरे तोड़ी जवालल नहरू ने पंच शील का फलसफा दुनिया के सामने पेश करके सर्दे जंग को जंग में तबदील नहीं होने दिया इस जमाने में पंडित नहरू का नाम ही आलमी अमन और इस्तिकाम की जमानत था खुद अपने मुल्क में तक्सीम का जो कारी जखम लगा था और आबादी के तबादले के बाद आग और खुन की जो होली खेली जा रही थी उसे रोकने में पंडित नहरू की पॉलिसियां ही नहीं उनकी जिस्मानी महना से भी आज की नसल भले ही नावाकिफ हो लेकिन आज स दस साल पहले तक देली में वो लोग जिन्दा थे और अब भी होंगे जिन्होंने खुद पंडित नहरू को पुलिस वालों से लाठी चीन कर फसादियों से भीरते हुए देखा था मैंने ये वागिए पाकिस्तान के मुम्तास सहाफी वसतुल्ला खान के एक मजमून में पढ़ा था मजब की बुन्यार पर मुलकी तक्सीम के बाद हिंदूस्तान को हिंदू राष्ट बनाने गेर तालिम याफता लोगों को जिन में अकसरियत दलीतों और मुसल्मानों की होती वोट का हक ना देने या मुलकों दस बरसों तक जमूरियत के बज़ाए फोजी हुकूमत के जहरे इंतिजाम रखने जैसे ना जाने कितने दबाव पंडित नहरू और उनकी टीम पर थे लेकिन पंडित नहरू मौलाना आजाद सरदार पटेल डॉक्टर अमबेटकर समेथ हमारे रोशन जमीर बुजूर्गों ने जमूरियत सेकुलर्जिम मुसावात हक राय दही साइंसी मुजाद जैसे तरक्ती पसंद रास्ते को चुना और उसी पर हिंदोस्तान की तामीरे नौ के लिए एक आईं तयार किया हमारे आईं में हुकूक एंसानी की इन तमाम बातों को अक्वाम मुतेदर के हुकूक एन चार्टर से भी बहुत पहले शामिल कर लिया गया था ये तमाम बाते ना सिर्फ हिंदोस्तानियों के सर फक्र से उचा करती थी बलके आलमी बरादरी में उन्हें एक एहम मुकाम भी दिलाती थी हिंदोस्तान अमरीकी और सोवियत बलॉक से अलग एक नए बलॉक जिसे तीसी दुनिया या नावाबस्ता मुमालिक कहा जाता था और जो अक्वाम मुतादर के बाद दुनिया के सबसे ज्यादा मुलकों की रुक्यत वाला ग्रूप था उसका काईट बन चुका था पंडित नहरू के बाद मौतरमा इंद्रा गांदी से लेकर अटल जी और डॉक्टर मन्मुहन सिंग तक हमारे सबी वजराय आजम ने मुलकी इस शांदार रिवायत को बरकरार रखा और आलमी बरादरी हिंदोस्तान की इज़त और शानमी इजाफा करते रहे इसी दोर में इंद्रा गांदी के जमाने में शुरू हुए सब्स इंकलाब ने नासिफ हिंदोस्तान से भूक का खत्मा कर दिया बलके हमारे किसान इतना गल्ला पैदा करने लगे के दूसरे मुलकों को एक्सपोर्ट भी कर रहे थे भूक मरी के शिकार अफरीकी मुलकों को जहाजों में भर कर गेहूं भी बेचते तो हमारे गौदामों में इतना गल्ला होता कि पांच बरसों तक हमें किसी फिक्र की ज़रूरत नहीं होती थी लेकिन आज हिंदोस्तान दुनिया की भुक मरी इंडेक्स में सरे फेरिज से कुछ ही कदम दूर है 2020 में हमने अपने उपर से तरकी पजी मुलक होने का तमगा हटा कर तरकी याफता मुलका ताज पहनने का फैसला किया था हम इस जानी तेजी से गामजन थे दुनिया की 6-7 बेहत तेज रफतार तरकी वाली मैशतों में हमारा शुमार होता था हमने आलमी कसाद बाजारी के जटके को असानी से जले लिया क्योंकि हमारी मैशत की बुन्यादे मजबूत थी जबके अमरीका तक की मैशत की चोले हिल गई थी आज हमारी मैशत की हालत यह है के मुल्क माशी तोर से बिलकुल खोकला हो चुका है मोदी हुकुमत ने पहले रिजर्फ बेंक से 1,72,000 करोर रूपिय जबरदस्ती लेकर आलमी माशी बाजार में इसकी साख पर सवाल खड़ा कर दिया फिर दोबारे इसकी गरदन पकड़कर इस से 45,000 करोर रूपिय लिया और अब फिर 10,000 करोर का मुतालबा कर रही है आलमी माशी फंड ने इल्जाम लगाया है कि दुनिया के कई मुल्कों की मैशत को तबा करने में हिंदोस्तान का बहुत बड़ा हाथ है क्योंकि हमारी डूपती मैशत का असर इन पर पढ़ रहा है मुल्क में बेरोजगारी किसानों की खुदकुशी, छोटे कारोबारियों की तबाही, बैंकों के दिवालिया होने तक की नौबत आ चुकी है लेकिन हुकुमत की तरजिहात में मुल्की माशी हालत, सुधारना, अवाम को सहूलियात, फ्राहम करना, उनका मियारे जिन्दीगी बहतर करना वगेरा कुछ नहीं है जिसकी वज़से नासिफ मुल्क में समाजी बेचैनी फैली हुई है, शाहिन बाग जैसे एहतिजाजी मराकिस पूरे मुल्क में फैल गए है हुकुमत पूरी ताकत, जल्म और बरबरियत के जरिये उन्हें कुचल रही है ऐसा लगता है के हम एक अज़ाद मुल्क और आईनी हुकुमत के शहरी नहीं बलके किसी अरब तानाशा की हुकुमत में है मोदी हुकुमत, इसके वजीर दाखला अमिट शाह और उत्रपरदेश के वजीर आला का रवया जमूरी हुकमरानों वाला नहीं बलके तानाशाहों जैसा है उनकी इन गयर जमूरी और गयर आईनी हरकतों से संग परिवार से वाबस्ता अनासिर भले ये खुश हो रहे हो आम हिंदुस्तानी देख रहा है के एहमकाना और फिरकावाराना कुआनी बनाकर मोदी हुकूमत, मुल्को खाना जंगी की तरफ धकेल रही है वो उसे शिरी लंका या शाम जैसा मुल्ग बनाने पर तुली हुई है जिसे रोकनी की जिम्मेदारी अदलिया पर आइद होती है अजादी के बाद ऐसा पहली बार हो रहा है के आलमी बरादी हिंदुस्तान के दाखली हालात पर तश्वीर जाहिर कर रही है दुनिया के बड़े मशूर और मौदबर अखबारात हिंदुस्तान में हुकूक ए इनसानी की पामाली अकलियातों के साथ सौतेले सुलूक और मजालिम को लेकर पहले पेच पर बड़ी बड़ी खबरे च्छाप रहे है अक्वाम मुतेदर ने हुकूक ए इनसानी की पामाली और अकलियातों के साथ होने वाले सुलूक और मजभी अदम रवादारी पर रिपोर्ट जारी की है माशी समाजी और सियासी हालत को लेकर हिंदुस्तान ने रोजे अवल से अब तक जो नेक नामी नहरू से लेकर अटल जीत और मनमोहन सिंग तक ने कमाई थी वो मिटी में मिल गई लेकि मोदी, अमिच्छा, योगी और उनके हामियों पर शायद ही इस बदनामी का असर हो क्योंके वो इसमें अपना सियासी फायदा देख रहे हैं तो ये था नाजरीन रोजनामें इंकलाब में शाया उबैदुल्ला नासिर का मजमून जिससे जाहिर होता है कि आज हिंदोस्तान अगर शदीद बहुरान का शिकार है तो वो सिफ फिरका परस फस्ताई ताकतों की वज़ा से है हिंदोस्तान आज दुनिया की भुखमरी इंडेक्स में सिफ कुछ ही कदम दूर है ये बहुत ही अफसोस नाक है अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि हिंदोस्तान जिस्तान शदीद बहुरान में मुपतला है क्या मोदी हुकूमत गएर जरूरी मसाइल को छोड़कर जरूरी मसाइल पर कोई कदम उठाएगी या नहीं यूसरान सारी की रिपोर्ट MMC News इंडिया नहीं दहली है तो नाजरीन हम फिर आजी रहोंगे कुछ बड़ी हबरों के साथ तब तक के लिए हमें दीजिये जाज़त और देखते रहिए MMC News इंडिया और हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए शुक्रिया दाफिस